Good morning guys, I hope you all are doing great. आज मैं आपके साथ अपने डेली रूटीन का छोटा सा ब्लॉग आपके साथ शेयर करूंगी, बहुत सारी चीज़ें शेयर करूंगी। अगर ये वीडियो देखना चाहते हो then without any further ado let's get into the video. आज की मेरी मॉर्निंग रेन से स्टार्ट हुई है। बहुत गर्मी है कनाडा में, इन दिनों में हमें थोड़ी सी रेन चाहिए थी, सो thank God कि रेन आ गई है। ये हमारे क्यूट से पेट्स हैं जिनको मैं फीड कर दूंगी, इनकी टमी फुल हो जाएगी। फिर मैं अपना मॉर्निंग का रूटीन आपके साथ शेयर करूंगी। लास्ट वीडियो में मैंने शेयर किया था अपनी किचन क्लीनिंग रूटीन। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो उस वीडियो को ज़रूर देखना। अब मैं ब्रेकफास्ट प्रिपेयर करूंगी एंड लंच भी साथ में बना कर रखूंगी। जब मुझे कहीं जाना होता है, कुछ ऐसा काम करना होता है, मैं सारी चीज़ें पहले ही कर लेती हूँ एंड कुछ Recipes आपके साथ शेयर करती हूँ। मॉर्निंग में हम फ्रूट्स लेते हैं, सो सभी का ब्रेकफास्ट मैंने कर दिया है रेडी। अब मैं बनाऊंगी mac and cheese macaroni. Simple बनाऊंगी, इतनी चीज़ी नहीं बनाऊंगी, बट आपके साथ शेयर करूंगी कि आप कैसे बना सकते हो। चॉइस ऑफ वेजिटेबल्स आप ले सकते हो, उनको मैं पहले थोड़ा सा पका लूँगी। इसमें मेरा जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो है nacho cheese and alfredo sauce, उसके साथ आप black pepper and salt according to taste use कर सकते हो। मैंने पूरी बॉटल यूज़ किया है, इसमें मैं टू थ्री टेबल स्पून मैं नाचो सॉस की ये यूज़ करूँगी। सॉल्ट एंड पेपर आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट यूज़ कर सकते हो। अगर वेजिटेबल स्किप करना चाहते हो तो टोटली अप टू you, आप स्किप कर सकते हो और अपनी चॉइस की ऐड कर सकते हो। इसको मैं अच्छे से पका लूँगी। एंड अदर साइड मेरा पास्ता बॉईल हो रहा है, उसको मैंने सेवेंटी परसेंट ही बॉईल किया है, सो अदर थर्टी परसेंट इसमें आके बॉईल होगा। जो उसका बॉईल किया हुआ वाटर था जिसमें हमने बॉईल किया था, वो वाटर मैंने थोड़ा सा इस सॉस में ऐड किया है, उससे इसकी थिकनेस ज़्यादा होगी। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी oregano, parsley and basil. Choice of herbs अगर स्किप करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट मुझे अपने फूड में हर्ब्स को ऐड करना बहुत अच्छा लगता है। इसको मैं अब इसमें मिक्स करके अच्छे से इसे कवर करके पकाऊंगी लो हीट पर। एंड नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कब आप इसमें चीज़ ऐड कर सकते हो। तब तक मैं अपना मल्टीटास्क वर्क हमेशा साथ साथ में करती रहती हूँ। जो सुबह के बर्तन है उसको मैं करूँगी क्लीन। एंड now ये थोड़ी सी पक चुकी है। नाउ इसमें आप चीज़ ऐड कर सकते हो और चीज़ राइट वे मिक्स करके इसको ओवन में रख सकते हो ब्रॉयल करने के लिए। बच्चों का फूड हो गया है डन एंड मैं अपने लिए बना रही हूँ आज टर्निप शलगम। इसे मैं कभी भी बॉयल नहीं करती, जस्ट इसे कट करती हूँ एंड तड़का लगा देती हूँ। सिंपल जैसे हम नॉर्मल सब्जी बनाते हैं, मैश करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। साथ साथ में मैं आज बनाऊंगी करेला, जिसके लिए मैंने पका लिया है अनियन को, तड़का लगा लिया है ऑलरेडी। एंड फ्राई करके हमेशा मैं करेले को यूज़ करती हूँ, फिर ये कड़वे नहीं बनते, अच्छे लगते हैं। इसको मैंने ऐसे फ्राई कर लिया है।
सो, थोड़े से ब्राउन जब हो जाते हैं फिर मैं इसे निकाल लेती हूँ। तड़का रेडी है, मैंने अनियन गार्लिक जो होता है सबको पका लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी करेले जो हमने फ्राई किए हैं। अगर आप करेले को फ्राई नहीं करना चाहते, आपके पास टाइम है, तो आप सॉल्ट लगाकर इसे धूप में रख सकते हो, फिर उससे भी इसकी जो कड़वाहट होती है वो निकल जाती है। सो ये भी ऑप्शन है, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਰੇਲੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕੌੜੇ ਨਾ ਬਣਨ ਤਾਂ ये यूज़ कर सकते हैं। टिप <laughs> होप आपको अच्छा लगा होगा। सो ओके, करेले बन चुके हैं, इसको मैं तड़के में ऐड करके थोड़ा सा पका लेती हूँ। ये अच्छे से बन चुके हैं। उसके साथ साथ अदर सब्जी जो मैं बना रही हूँ टर्निप की, ऐसे बना कर देखना, टर्निप जो शलगम होते हैं बहुत अच्छे बनते हैं। थोड़ा सा वाटर ऐड कर सकते हो अगर नॉन स्टिक में नहीं बना रहे हो आप, तो बहुत अच्छे बनते हैं। इसको मैश करना चाहते हो तो मैश कर सकते हो। सो ये दोनों चीज़ें हो गई हैं डन। अब मैं जाऊंगी Grocery करने एंड Grocery के साथ बहुत सारी चीज़ें शेयर करूंगी। फर्स्ट मैं आ गई हूँ लॉन्गोज़ में, जहाँ कुछ चीज़ें स्पेशल पे थी जो मुझे लेनी है। एक्चुअली जहाँ मैंगो केसेस स्पेशल पे थे, आई थिंक टेन फिफ्टीन डॉलर का ईच केस था। सो पहले मैं वो उठा लूँगी। सो लुक एट दिस, कितने अच्छे हैं मैंगोज़। आप इंडिविजुअल भी ले सकते हो, केस भी ले सकते हो। सो, जहाँ से मुझे कुछ और भी चीज़ें अच्छी फ्रेश दिखने लगी है, थोड़ी सी वेजिटेबल्स जहाँ से उठाऊंगी एंड फिर मैं जाऊंगी आपको लेकर अपने फेवरेट स्टोर में। अब मैं आ गई हूँ अपने फेवरेट स्टोर में, Fortinos में, एंड जहाँ से मैं लेफ़्ट ओवर Grocery करूँगी एंड बहुत सारी चीज़ें शेयर करूँगी जो मैंने अपनी फ़र्स्ट वीडियो में नहीं शेयर की थी। अगर आपने फ़र्स्ट वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखना। एंड उसके साथ मैंने freshco की भी वीडियो बनाई है। freshco से आपको बहुत ही रीज़नेबल प्राइसेस में Grocery मिल जाती है। दोनों वीडियोस के link in my description box down below. So जो फ्रेश के कपड़े आपको Fortinos में मिल जाते हैं एंड मॉल्स में भी इसका स्टोर होता है, जहाँ से भी आप अफोर्डेबल कपड़े खरीद सकते हो। आप हमेशा मुझे बोलते हो कि दी प्लीज़ अफोर्डेबल चीज़ें हमारे साथ शेयर करें, जो इंडिया से मुझे देख रहे हैं, जो नए आ रहे हैं, कुछ स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए चीज़ें शेयर कर रही हूँ। ओके, जहाँ से कपड़ों के साथ साथ आपको ये चीज़ें भी मिल जाती हैं। इसको आप डाइनिंग टेबल को डेकोरेट करने के लिए, पैटियो टेबल को डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हो। आप प्राइस साथ साथ में देख सकते हो। ये प्लेट्स हैं जो फोर डॉलर फिफ्टी सेंट से स्टार्ट हो जाती हैं। बहुत सारे कलर्स एंड स्टाइल्स अवेलेबल हैं। Fortinos से आपको हर एक चीज़ मिल जाती है। दैट्स वाई ये मेरा फेवरेट स्टोर है। ये कुछ बाउल्स हैं, कुछ ट्रेज हैं, प्राइस आप साथ साथ में देख सकते हो। बहुत ही अच्छी कलेक्शन होती है Fortinos में।
Fortinos से आप डाइनिंग वेयर सेट भी ले सकते हो। आपने रिक्वेस्ट की थी कि मैं आपके साथ शेयर करूं, जहां से आप इंडिविजुअल पीसेस लेकर खुद कस्टमाइज़ कर सकते हो, जहां से आपको प्लेट्स, बाउल्स डिफरेंट स्टाइल्स में, डिफरेंट कलर्स में भी मिल जाती हैं। आप प्राइस देख सकते हो इन अ डिटेल। अगर आप इंडिविजुअल पीसेस नहीं लेना चाहते तो इनके पास बॉक्सेस होते हैं जिनमें ट्वेल्व पीसेस हैं, जे सिक्सटी डॉलर नाइन्टी नाइन का आपको सेट मिल जाएगा। एंड बहुत सारे अदर कलर्स अवेलेबल हैं जिनकी प्राइस एंड डिटेल आप देख सकते हो। इनके पास और भी किचन के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप डिटेल एंड प्राइस साथ साथ में देख सकते हो। ये वेंटो बॉक्स एंड कुछ कंटेनर्स हैं, आप डिटेल एंड प्राइस चेक कर सकते हो। And look at this, how cute is this. ये बटर रखने के लिए, कॉफ़ी, शुगर, फ्लावर रखने के लिए बहुत अच्छे टाइट सेरेमिक कंटेनर्स हैं, जहाँ से आपको हर तरह के पॉट पैंस मिल जाते हैं। ये कुछ कास्ट आयरन के हैं जिनकी प्राइस एंड डिटेल आप देख सकते हो, जो बहुत सारे कलर्स में आते हैं। जो छोटे छोटे बहुत क्यूट हैं एंड अगर आप पनीर टिक्का कुछ भी सर्व करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, सो इसमें बहुत तरह के स्टाइल्स एंड साइजेस हैं। जहाँ से आप अपनी किचन के लिए स्मॉल अप्लाइंसेस भी ले सकते हो, जहाँ से आपको ब्लेंडर, चॉपर, मिक्सचर सारी चीज़ें मिल जाती हैं अफोर्डेबल प्राइसेस में। आप डिटेल एंड प्राइस चेक कर सकते हो। हे हर कमलप्रीत, आप पूछ रहे थे spices container, finally I found this in a great quality. Fortinos में आपको मिल जाएगा। इसमें इलेवन पीसेस है, इसका साइज़ भी बहुत अच्छा है। अगर ये नहीं देखना चाहते हो, उनके पास ऐसे भी स्पाइसेस कंटेनर्स है, आप देख सकते हो डिटेल एंड प्राइस। ये वीडियो कोई भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, जो मुझे अच्छा लगता है वो ही मैं अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करती हूँ। Fortinos से आपको और भी बहुत सारी किचन से रिलेटेड चीज़ें मिल जाती हैं, आप डिटेल एंड प्राइस चेक कर सकते हो। ये स्टेनलेस स्टील का सिंक ऑर्गेनाइज़र भी बहुत अच्छा आपको ट्वेंटी वन नाइन्टी नाइन का मिल जाएगा। एंड ये ड्रोर के लिए ऑर्गेनाइज़र है, इसमें आप चीज़ें डिवाइड करके रख सकते हो ओनली फॉर ट्वेंटी नाइन्टी नाइन। ये थ्री टायर ऑर्गेनाइज़र है, इसे आप अपनी किचन पैनेट्री में यूज़ कर सकते हो, टेन डॉलर फोर्टी नाइन सेंट का आपको मिल जाएगा। रिसेंटली मैंने वीडियो शेयर की है कि मैंने अपनी किचन पैनेट्री को कैसे ऑर्गेनाइज़ किया अफोर्डेबल चीज़ों को यूज़ करके। अगर वो वीडियो देखना चाहते हो तो link in my description box down below और you can click on a top to watch that video. Fortinos में ये स्टोन वेयर की डिशेस स्पेशल पे थी, लिड के साथ आती हैं। इसमें बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशंस आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे स्टाइल एंड साइजेस, आप डिटेल एंड प्राइस चेक कर सकते हो। ये स्टोन वेयर की डिश है, इसमें आप पाई बना सकते हो। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, आपको नाइन डॉलर सेवेंटी फोर सेंट का मिल जाएगा। इसमें बहुत सारे कलर्स थे।
जहाँ से आपको स्टेनलेस स्टील के बर्तन भी मिल जाते हैं। एंड ये कॉपर कलर में कुछ है बाउल्स, प्लेट्स एंड ट्रेज जिसे आप डेकोरेट करने के लिए यूज़ भी कर सकते हो एंड ये आप हैंड वॉश ही कर सकते हो एंड ये मेड इन इंडिया है। अब मेरी shopping हो गई है डन। अब चलते हैं घर एंड घर जाकर मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आज मैंने क्या ख़रीदा। सो जी मैंने लिए हैं कुछ बेंटो बॉक्स बच्चों के लिए, ये स्टेनलेस स्टील का है, जो बहुत अच्छा है एंड ये थर्मस कंटेनर है एंड कुछ जूस, कुछ ये लॉन्गो से मैंने Grocery की थी, वहाँ की जो बेकिंग गुड्स होती हैं मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, some croissants and cookies, chocolate chip cookies and mango boxes के लिए एक्चुअली मैं गई थी, वहाँ से आपको बॉक्सेस मिल जाते हैं। एंड मैंने कुछ Fortinos से भी Grocery की है, जहाँ से मैंने लिया goat cheese, strawberry, some salad, coriander, watermelon, taco sauce and taco beans and some fresh produce like peppers, mushrooms and tomatoes. And जहाँ से मैंने और भी सैलेड लिया है। I got some mini tortillas, morning glory for breakfast, and you have vegetable rice and taco sauce and some fresh berries, black peppers and some dressing for salads, dahi and a brownie and some cinnamon rolls. Next मैंने fresh produce में ली है cherries, cucumbers and ये है tortillas। अगर आप बीन burritos बनाना चाहते हो तो इसको use कर सकते हो and recipe up on my channel. And some fresh bread, gobi and some fruits. I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को and I will see you in another coming video. Until then take care guys, love you and bye.